अभी आप लोग देख रहे होंगे कि जैन समुदाय के द्वारा विरोध किया जा रहा है दो स्थानों के लेकर, और इन स्थानों का क्या विवाद है उसके बारे में हम लोग इस क्लास में देख लेंगे। एक तो आप देखेंगे कि श्री सम्मेद शिखर है, जो आप देखते हैं कि कहाँ देखने को मिलेगा, झारखंड में आप लोगों को देखने को मिलेगा। दूसरा आप देखेंगे कि शत्रुंजय पहाड़ी है, ये गुजरात में आप लोगों को देखने को मिलेगी। एक बार पहले आप लोग झारखंड को देख लीजिए। ये झारखंड है, रांची इसकी राजधानी है, और आप देखेंगे कि बिहार से अलग करके ये 15 नवंबर सन 2000 में बनाया गया था राज्य। और यहाँ विधानसभा में इक्यासी सीटें हैं, राज्यसभा में छः सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीटें देखने को मिलेंगी। उन्यासी हजार सात सौ सोलह वर्ग किलोमीटर में आपका झारखंड फैला हुआ है। इसकी सीमा बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल से लगती है। यहाँ के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हैं और राज्यपाल रमेश बैस हैं, वर्तमान में की बात हो रही है। वहीं अगर हम लोग गुजरात की बात करें तो आप देखेंगे गांधीनगर इसकी राजधानी है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है, राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से लगती है। और इसे अगर राज्य बनाने की हम लोग बात करते हैं ना, तो एक मई 1960 में गुजरात को राज्य बनाया गया था। यहाँ विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में छब्बीस सीटें हैं। एक लाख छियानवे हजार चौबीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। वर्तमान में यहाँ के राज्यपाल आचार्य देवव्रत हैं और मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल हैं। चलिए अब हम लोग जैन समुदाय की जो मांगे हैं, जो विवाद है, उस पर बात कर लेते हैं। तो जैन समुदाय दो पवित्र स्थलों, एक झारखंड में पारसनाथ पहाड़ी पर सम्मेद शिखर है और दूसरा गुजरात के पलीताना में शत्रुंजय पहाड़ी से संबंधित मांगों को लेकर ये विरोध कर रहे हैं। और झारखंड में जैन समुदाय के लोगों से परामर्श किए बिना पारसनाथ पहाड़ी को पर्यटन स्थल और पर्यावरण पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र घोषित करने का मुद्दा है। जबकि गुजरात में आप देखेंगे शत्रुंजय पहाड़ी में मंदिर एवं संबंधित सुरक्षा चिंताओं को लेकर विवाद बना हुआ है। और पारसनाथ पहाड़ी और शत्रुंजय पहाड़ी की बात करें तो पारसनाथ पहाड़ी पारसनाथ पहाड़ी झारखंड के गिरिडीह जिले में आप लोगों को देखने को मिलेगी। एक पहाड़ियों की एक श्रृंखला है और इस पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी 1350 मीटर की है। इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेगा कि पारसनाथ पहाड़ी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, कितने मीटर की है, 1350 मीटर की। यह जैनियों के सबसे महत्वपूर्ण तीर्थ स्थलों में से एक है और वे इसे सम्मेद शिखर कहते हैं। और पहाड़ी का नाम तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ के नाम पर रखा गया है। जो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर थे ना पार्श्वनाथ, उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है।
बीस जैन तीर्थकर तीर्थकरों ने इस पहाड़ी पर मोक्ष प्राप्त किया और उनमें से प्रत्येक के लिए पहाड़ी पर एक तीर्थ, गुमती या तुक भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। और ऐसा माना जाता है कि पहाड़ी पर स्थित कुछ मंदिर 2000 वर्ष से अधिक पुराने हैं और संथाल समुदाय इसे देवता की पहाड़ी मारंग बुरु के नाम कहते हैं और वे वैशाख मध्य अप्रैल में पूर्णिमा के दिन शिकार उत्सव भी मनाते हैं। यहाँ वहीं पालीताना और शत्रुंजय पहाड़ी की बात करें तो शत्रुंजय पहाड़ी पालीताना नगर जिला भावनगर गुजरात में एक पवित्र स्थल है। यहाँ सैकड़ों मंदिर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और जैन धर्म के पहले तीर्थकर ऋषभ द्वारा पहाड़ी की चोटी पर स्थित मंदिर में पहला उपदेश दिए जाने के बाद ऐसा माना जाता है कि यहाँ के मंदिर पवित्र हो गए। और शत्रुंजय पहाड़ी जैन धर्म के सबसे पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक है और यह मंदिरों से युक्त एक अविश्वसनीय पहाड़ी है जिसका निर्माण 900 वर्ष वर्षों पूर्व हुआ था। और ऐसा कहा जाता है कि जैन धर्म के संस्थापक आदिनाथ, जिन्हें ऋषभ के नाम से भी आप लोग जानते हैं, ने यहीं पर रियान वृक्ष के नीचे ध्यान साधना की थी। और जैन धर्म के बारे में बात करें तो इतिहास में आप लोगों ने जैन धर्म के बारे में भी पढ़ा होगा। जैन धर्म छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में तब प्रमुखता से उभरा जब भगवान महावीर ने धर्म का प्रचार किया था। और जैन धर्म ने प्रमुख रूप से भगवान महावीर के धर्म प्रचार के फलस्वरूप छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व प्रसिद्ध प्रसिद्धि प्राप्त की। और जैन धर्म में चौबीस चौबीस महान शिक्षक हुए, जिनमें से अंतिम थे हमारे, आप देखें कि भगवान महावीर। और वे लोग जिन्होंने जीवित रहते हुए सभी ज्ञान मोक्ष प्राप्त कर लिया और लोगों को इसका उपदेश देकर करते थे, और ऐसे सभी चौबीस शिक्षकों को ही तीर्थकर कहा जाता है। और प्रथम तीर्थकर इस समय थे ऋषभनाथ। और जैन धर्म से आप देखते हैं कि आपकी परीक्षाओं में अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं किसी एग्जाम की, तब जरूर आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा जाता है। जैन धर्म हो गया, बौद्ध धर्म हो गया। जैन शब्द की उत्पत्ति जिन शब्द से हुई, जिसका अर्थ होता है विजेता, यानी कि जीत लेना। तीर्थकर एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ होता है नदी निर्माता, अर्थात जो नदी को पार कराने में सक्षम हो वही संसारिक जीवन के सतत प्रवाह से पार कराएगा। जैन धर्म अहिंसा को अत्यधिक महत्व देता है। और आप देखिए जो गांधी जी आप लोग देखते हैं बहुत बाद में अहिंसा की बात करते हैं, सत्य की बात करते हैं, वो पहले जैन धर्म में आप लोगों को देखने को मिलेगा। यह जैन धर्म पांच महाव्रतों का उपदेश देता है। इसमें अहिंसा, सत्य और अस्ति या आचार यानी कि चोरी ना करना, अपरिग्रह, गैर आसक्ति, गैर आधिपत्य की बात करता है, ब्रह्मचर्य, शुद्धता की बात करता है जैन धर्म। इन पांच शिक्षाओं में ब्रह्मचर्य, शुद्धता को महावीर द्वारा जोड़ा गया था, महावीर द्वारा जोड़ा गया था। जैन धर्म में तीन रत्नों का या त्रिरत्न शामिल है: सम्यक दर्शन, सही विश्वास, सम्यक ज्ञान, सही ज्ञान, सम्यक चरित्र, सही आचरण। तो ये भी याद रखिए, त्रिरत्न पूछ लेता है। जैन धर्म स्वयं सहायता या आत्मनिर्भरता को स्वीकार करता है। कोई देवता या आध्यात्मिक प्रणाली नहीं जो मनुष्य की मदद करेगा। यह वर्ण व्यवस्था की निंदा भी करता है।
निंदा नहीं करता है, यह वर्ण व्यवस्था की निंदा नहीं करता है जैन धर्म। आगे चलकर यह दो संप्रदाय में विभाजित हो गया था। स्थल बाहु के नेतृत्व में आप देखें श्वेतांबर, जो लोग श्वेत वस्त्र धारण करने वाले होते हैं, और भद्रबाहु के नेतृत्व में दिगंबर, जो नग्न रहने वाले होते हैं, उन्हें आप लोग दिगंबर कहते हैं। और सम्मेद शिखर का ऐसा भी कहा जाता है कि इसे पर्यटन क्षेत्र घोषित किया जा रहा था, और पर्यटन क्षेत्र घोषित करने के बाद आप देखिए कि यहाँ सभी लोग जाएंगे, और कहा जा रहा है कि जैन धर्म इसलिए भी विरोध कर रहा है कि आप देखिए यहाँ गंदगी फैलेगी, उनका पवित्र स्थल है, तो इसी को लेकर उनकी मांगे हैं, विरोध है। अब आप देखिए कि मांगे मानी जाती हैं या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, हम लोग देखते रहेंगे। लेकिन जैन धर्म के बारे में और इस तरह किसी भी कारण से कोई स्थान चर्चा में रहता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर अपने पास रखा करिएगा।